आप सभी साथियों का इस वीडियो में एक बार पुनः स्वागत है। दोस्तों, कुछ साथियों ने कमेंट करके ये पूछा था कि 1 सितंबर से प्राथमिक के और 23 अगस्त यानी इसी महीने के 23 तारीख से जूनियर के बच्चे भौतिक रूप में विद्यालय में उपस्थित होंगे, तो क्या उनके MDM बनेंगे या नहीं बनेंगे। तो इस संदर्भ में दोस्तों महानिदेशक अनामिका सिंह जी का स्पष्ट आदेश आ चुका है जो आपकी स्क्रीन पर दिखाई दे रहा है। और ये डेट की बात करें तो ये आज ही का आदेश है, 19 अगस्त 2021 का। सेवा में समस्त जिलाधिकारी उत्तर प्रदेश, समस्त जिला बेसिक शिक्षा अधिकारी उत्तर प्रदेश को यह आदेश जारी किया गया। अगर हम विषय की बात कर लें तो प्रदेश में संचालित कक्षा 6 से 8 तक के समस्त विद्यालयों में दिनांक 23 अगस्त 2021 से एवं कक्षा 1 से 5 तक के समस्त विद्यालयों में दिनांक 1 सितंबर 2021 से पठन पाठन भौतिक रूप से प्रारंभ के दृष्टिगत मध्यान्ह भोजन बनाए जाने के संबंध में आदेश जारी किया गया है। आइए दोस्तों, इसमें देखते हैं इस आदेश में क्या कुछ दिया गया है। दोस्तों, इन पंक्तियों की बात करें तो पूर्व के शासनादेश का जिक्र किया गया है जिसके अंतर्गत विद्यालय खोले जा रहे हैं। आइए हम सीधे मेन पॉइंट पर ले चलते हैं जो आपको MDM संबंधित जानना है। दोस्तों, यहाँ से शुरुआत होती है इसकी, आप देख सकते हैं। उक्त के क्रम में मध्यान्ह भोजन योजना अंतर्गत आच्छादित विद्यालयों में निर्धारित कोविड-19 के प्रोटोकॉल के अनुरूप कार्यवाही निम्नवत संपादित की जाएगी। इसमें पहला पॉइंट दिया गया है, रसोइयों या उनके परिवार के सदस्यों के कोविड-19 से संक्रमित न होने, उनके उचित स्वास्थ्य संबंधी स्वयं की घोषणा पत्र प्राप्त किए जाएँ। यानी कि रसोइयों से घोषणा पत्र ये ले लेना है कि उनके यहाँ कोविड-19 का कोई केस नहीं है। रसोइयों को विद्यालय में प्रवेश करते हुए हाथों को सैनिटाइज कराने व अच्छी तरह से धुलवाने के उपरांत प्रवेश दिया जाए। सभी रसोइयों को रसोई घर में मास्क पहनना अनिवार्य होगा और किसी भी प्रकार के आभूषणों को पहनने की अनुमति नहीं होगी। नेक्स्ट है, योजना अंतर्गत कार्यरत समस्त रसोइयों को कैंप अथवा समीप के स्वास्थ्य केंद्र पर कोविड-19 टीकाकरण लगवाए जाने हेतु निर्देशित किया जाए। नेक्स्ट है, रसोई घर में प्रयोग किए जाने वाले बर्तनों तथा खाद्यान्न भोज्य पदार्थों को इस्तेमाल करने से पूर्व अच्छी तरह से साफ किया जाएगा। नेक्स्ट है, भोजन वितरण से पूर्व बच्चों को पंक्तिबद्ध रूप में निर्धारित दूरी का अंतराल रखते हुए उनके हाथों को साबुन से धुलवाया जाएगा तथा पूर्व निर्धारित स्थान पर उचित दूरी के अनुसार बच्चों को पंक्तिबद्ध रूप में बैठाकर भोजन परोसा जाएगा। बच्चों को हाथ धुलवाने के बाद उन्हें किसी कपड़े में पोंछने के बजाय हवा में सुखाने के लिए प्रेरित किया जाएगा। भोजन के उपरांत बच्चों द्वारा पुनः मास्क लगा लिया जाएगा। नेक्स्ट है, मध्यान्ह भोजन के पूर्व एवं पश्चात हाथ धुलवाने के समय भी 6 फीट की दूरी का अनुपालन सुनिश्चित किया जाए। नेक्स्ट है, भोजन पकाने की प्रक्रिया में एकत्रित कूड़े को ढक्कनदार डस्टबिन में डाला जाए। पानी निकासी की भी सुदृढ़ व्यवस्था की जाए। किसी भी स्थिति में पानी एकत्रित नहीं होने दिया जाए। धोए गए बर्तनों को धूप में सुखाकर रसोई घर में ही रखा जाए। भोजन पकाने में इस्तेमाल किए गए कपड़े, एप्रन, हेड कवर, पोछा आदि को भी साबुन से धोकर धूप में सुखाया जाए। नेक्स्ट बिंदु है, ऐसे विद्यालय जहां दो पालियों में प्रातः 8 बजे से 11 बजे एवं प्रातः 11:30 बजे से अपराह्न 2:30 बजे तक पठन पाठन कार्य संचालित किया जा रहा हो, उन विद्यालयों में दोनों पालियों के छात्र छात्राओं हेतु एक साथ भोजन ग्रहण करने के लिए प्रातः 11 बजे से 11:30 बजे तक कोविड-19 का प्रोटोकॉल एवं फिजिकल डिस्टेंसिंग का पालन करते हुए भोजन वितरण कराने की व्यवस्था की जाएगी।
नेक्स्ट भी दोस्तों काफ़ी महत्वपूर्ण है, इस पर ध्यान दीजिएगा। मध्याह्न भोजन योजना के निर्बाध रूप से संचालन के दृष्टिगत मध्याह्न भोजन नियम 2015 में भारत सरकार द्वारा यह व्यवस्था की गई है कि स्कूल का प्रधानाध्यापक अथवा प्रधानाध्यापिका का सशक्त अधिकार होगा कि वह स्कूल में खाद्यान्न पकाने की लागत आदि अस्थायी तौर पर उपलब्ध न होने के मामले में मध्याह्न भोजन स्कीम जारी रखने के प्रयोजन के लिए स्कूल में उपलब्ध निधि का उपयोग करें। मध्याह्न भोजन के लिए निधियां प्राप्त होते ही तत्काल स्कूल के खाते में उपयोग की गई धनराशि की प्रतिपूर्ति कर दी जाएगी। तदनुसार निर्धारित प्रक्रिया के अनुसार विद्यालय स्तर पर कार्रवाई करते हुए योजना का संचालन किया जाएगा। मध्याह्न भोजन योजना अंतर्गत गठित जिला task force, block task force के सदस्यों द्वारा मानकानुसार नियमित रूप से निरीक्षण किया जाएगा। उपरोक्तानुसार जनपदों द्वारा प्रदत्त निर्देशों का कड़ाई से अनुपालन सुनिश्चित करते हुए मध्याह्न भोजन योजना का निर्बाध रूप से संचालन किया जाए। दोस्तों आप नीचे की तरफ देख सकते हैं, भवदिया अनामिका सिंह जी का ये ऑर्डर है और मध्याह्न भोजन के संदर्भ में जो गाइडलाइन है उम्मीद करते हैं कि आपको अच्छे से समझ में आ गई होगी। तो दोस्तों ये था छोटा सा अपडेट, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए नमस्कार।